हरे कृष्णा स्टूडेंट्स, आज हम श और त्र इन वर्णों को लिखना सीखेंगे। श श से क्षत्रिय। श बनाने के लिए एक सीधी खड़ी रेखा खींचिए, एक आड़ी रेखा इस तरह से ऊपर की तरफ़ ले जाते हुए ऐसा गोला बनाइए। इस गोले से जोड़ते हुए एक आधा गोला बनाना है इस तरह, अंदर की तरफ़ घुमाते हुए एक छोटी सी तिरछी रेखा बाहर की तरफ़ निकालनी है। दोबारा से देखिएगा, इसे हम द की तरह से भी बना सकते हैं। एक छोटी सी वक्र रेखा बनाइए, एक आधा गोला अंदर की तरफ़ गांठ लगाते हुए एक छोटी सी तिरछी रेखा बाहर निकालिए, जिस तरह से कि हम द बनाते हैं। अब ऊपर जो हमने वक्र रेखा बनाई है, इस रेखा को घुमाते हुए इस तरह से एक छोटा सा पूरा गोला बनाना है और यहाँ से एक वक्र रेखा इस तरह बनानी है और इसे जोड़ते हुए एक सीधी खड़ी रेखा बना देनी है। त्र त्र से त्रिशूल। आइए हम इसे लिखें। एक सीधी खड़ी रेखा, एक वक्र रेखा इस तरह से और यहाँ से जोड़ते हुए एक तिरछी रेखा नीचे की तरफ़ बनाइए। दोबारा से देखिएगा, एक सीधी खड़ी रेखा, यहाँ मिड पॉइंट से एक वक्र रेखा इस तरह से और इसे ज्वाइन करते हुए एक तिरछी रेखा इस तरह से। आप इन वर्णों को लिखने की प्रैक्टिस कीजिए। हरे कृष्णा।